ने ने बिल्कुल सही कहा है जो श्रीलंका के विदेश मंत्री ने बिल्कुल सही मुद्ध उठाए हैं, बात ये है कि जो कैनेडा है ये एक तो डूबल स्टेंडर्ड्स वेस्ट के, वो अगर उसामा बिन लाडन को मारना है, आईमानल जवारी को मारना है, हुसेनी किसको भी म नहीं कि परबने चाहरा भी इंचरों को सब्स्कराय को थांब माप दंड है that is the root of the problem और देखिए बात ऐसी है कि तुरूदो साब कहते हैं कि rule of law पे हम चलते हैं अर्य साब जो देश rule of law पे चलता है वो दूसरे देशों को terrorist को पना नहीं देता training camps नहीं खोलता वहाँ पे जो है drug war के लिए gang wars के लिए अपनी खुली छूट नहीं देता आप मुझे बताईए 38 साल हो गए है कनिश्का की aircraft tragedy को अभी तक क्या किया है कैनेडा ने उनको पकड़ने के लिए सब को छूट जाने दिया सब को छूट जाने दिया और जिसमें की 239 बेकसूर नागरिक जो अलग-अलग देशों के थे वो शहीद हुए थे जिसमें 268 तो कैनेडा के खुद के नागरिक थे बात ये थी कि क्योंकि वो भारतिय मूलके थे कोई परवा नहीं है कैनेडा को यह दो अलग-अलग मुद्दे हैं लेकिन मैं ओवरॉल उनसे सहमत हूं कि यह दोहरे माप दंड यह नहीं चरेंगे दुनिया को कुछ न कुछ करना पड़ेगा यह दोहरे माप दंड खतम करने के अगर अमेरिका के खिलाफ कुछ एक्शन होता है तो वो तो टेरिस्ट है लेकिन अगर वो भारतियों को मारे वो टेरिरिस्ट नहीं है वो एक्टिविस्ट है वो खालिस्तान सपोर्टर है यह यह बक्वास बाजी है बिल्कुल पहले केनडा की सरकार हमको कोई क्रेडिबल प्रूफ तो दे क्रेडिबल एलिगेशन यह तो नया एक फ्रेज हमने सुना है क्रेडिबल एलिगेशन क्रेडिबल प्रूफ कहां है वेर इस दे प्रूफ शो आस दे प्रूफ कैनडा की सरकार ने कोई प्रूफ नहीं दिखाया यह तो शूट अंश्कूट है मारो आरोप लगाओ कि आप कालिख पोत दो थोड़ी तो कहीं न कहीं चिपकी जाएगी दिवार पे भेको गंद कहीं न कहीं कुछ तो चिपकेगा आप प्रूफ दिखाये साब आप कहते हैं कि कैनडा रूल ऑफ लॉफ लॉफ पे चलता है इंटरनेशनल रूल बेस्ट और पे चलता है कौन सा रूल बेस्ट और आपको इजाज़त देता है दूसरे देशों के टेरिस्टों को गैंग वार वाले ड्रग वाले ओंको पनाह देना इस टा क्रिमिनल एंटरप्राइज य बिल्कुल वो बिल्कुल कह रहे हैं कि जीरो टॉलरेंस होनी चाहिए टेरिरिजम के लिए जब त्रेदाव साहब दिल्ली में आये थे तो उन्होंने इस डेकलरेशन डेली डेकलरेशन ओफ इंपॉर्टन लीडर जो थे जी टुएंटी के उस पे हस्ताक्षर किये थे जिसम साफ कहा गया है कि टेरिरिजम को कोई सपोर्ट नहीं दिया जाना चाहिए उनके खिलाफ सक्त से सक्त एक्षन होना चाहिए उनके फाइनेशल नेटवर्क्स पे ऑपरेशनल इंटेलिजेंस नेटवर्क्स के बर खिलाफ एक्षन होना चाहिए ये एक्षन है साब कि आप उन गया साब 339 जो बेकसूर लोग शहीद हुए उसके बारे में आपने क्या किया है 38 साल हो गए उसको